बेस्पी की टाउन्शिप स्थित सेक्टर 4 में मंगलवार की सुबह हैरान कर देने वाला मामला सामने आया या हजारों गेलन पानी से भरी दो टंकिया अचानक धवस्त हो गई गरिमत ये रही कि इस हाथसे में कोई हताहत नहीं हुआ मेंटेनिस आफिस के कुछ हिस्से को भी नुकसान पहुँचा है इन टंकियों से सेक्टर 4 सेक्टर 3 स्थित आवासों को जलापूर्ती की जाती है पाहिं टंक की गिरने की सूचना मिलते हैं इस्थाने विधायक और मेयर मौके पर पहुँचे उन्होंने घटना स्थल का जाइजा लिया ऐसा बताया जा रहा है कि कई दर्शक पूर्व बने इन टंकियों के जरजर होने की खबर पिछली दिनों ही बेस्टी प्रबंधन को हुई थी इसके बाद थोड़ी लेफा पूती कर मरम्मत की गई और उसे उसी हाल में छोड़ दिया गया था टाउंशिप छेत्र में मंगलवार की सुभा भिलाइस पास सेंद्र की दो पानी टंकियां भरभरा कर गिर पड़ी दरसल एक पानी टंकी के गिरने के पूर्व टंकी से जल रिसाव हुआ था जिसकी वज़ा से वहां टंकी के नीचे खड़े लोगों में दर्शत फैल गई और वहां मौके से भाग खड़े हुए इसके कुछ छड़ों उपरां थी एक पानी टंकी गिरी जिसका मलवा दूसरी पानी टंकी पर गिर पड़ा और दोनों ही पानी टंकियां भरभरा कर नीचे गिर पड़ी पानी टंकियों के गिरते ही टंकियों में भरा पानी आसपास के छेतर में फैल गया बिलाई इस पास सेंत्र का फायर अमला और पुलिस विभाग के करमचारी भी मौके पर पहुँचे इस गटना की जानकारी लगते ही बिलाई नगर विधायक देवेंदर यादव और महाप और नीरच पाल ततकाल मौके पर पहुँचे और गटना इस्थल का निरिक्षण कर आजपास के लोगों से चर्चा की विधायक देवेंदर यादव और महाप और नीरच पाल काफी वक्त तक गटना इस्थल पर मौझूद रहे और आजपास के लोगों के लिए पानी की पर्याप्त व्यवस्ता उपलब्द कराई ततपस्चाज विधायक और महापौर ने बेस्पी के अधिकारियों के साथ बैठक की और टाउन्शिप छेतर के अन्य इस्थानों में बनी पानी टंकियों के बारे में जानकारी प्राप्त की साथ ही पानी टंकियों के रख रखाव और संधारण को लेकर BSP के अधिकारियों से चर्चा की घटना के काफी देर तक मौके पर लोगों की भीड जमी रही लोग इस घटना के पीछे BSP प्रबंधन की उदासिंता को ही कारण मान रहे हैं लोगों का कहना है कि पानी टंकियों को बनाए वर्षों बीत चुके हैं कुछ पानी टंकियों में रिजाव भी लगातार होता है बावजूद पानी टंकियों के संधारण और रख रखाव को लेकर BSP प्रबंधन उदासिंत बना हुआ है जिसकी वज़ा से इस तरह की दुर घटना सामने आई पूरी घटना को लेकर विदायक देवेंदर यादा और महापार नीरच पाल ने अपनी प्रतिक्रिया दी हम लोगों को भी सुबह छे वज़े की यह घटना की जानकारी मिली और इसके आद हम लोग सब लोग यहाँ पर पहुंचे इश्वर की ग्रीपा से किसी कोई भी जानमाल की हानी नहीं हुई है लेकिन दुर्भा की पूर्ण है बीएसपी प्रबंधन को लगातार इन सभी चीजों की शिकायते हो चुकी है लेकिन उसके बावजूद यह घटना हमारे लिए एक सबक है बीएसपी प्रबंधन के लिए एक सबक है कि कैसे आने वाले समय में पूरे टाउंशिप एरिया की जो जरजर बिल्लिंग से हैं यह जो भी डैमेज बले वो सिवरेज लाइन हो वर्टर लाइन है यह सब पे एक गंभीर रूप से एक्शन की जरूरत है मैंने देखा है पिछले समय में PSU इसको जिस तरीके से प्राइविटाइजेशन किया जा रहा है उसके बाद उनका सोशल रेस्पॉंसिबिल्टी पे इंटरस्ट पूरी तरह खतम हो चुका है आज के लिए हमारे लिए तो सबसे त्वरित चैलενज यह है की हमें हमारे लोगों को पानी पहुंचाना है हम लोगों का पूरा फोकस यह है की सेक्टर 4 και 3 के जो परिवार के लोग हैं हमारे उनतक पानी कैसे त्वरित रूप से पहुंच जाए एक आस्थाई व्यस्ता आज दुफैर तक हम बना लें और इसके बाद हम आने वाले दिनों में इस्थाई भी व्यस्ता बना के दें क्योंकि यह जो टंकी गिरी है अब यहां से मुझे लगता है कि दो सेक्टर्स को लोगों को पानी जाता था टंकी तुरहन बन नहीं सकती एक पहले लिस्ता ही रहता हमको जरूरत है थाकि लोगों लोग समानी जीवन जीव पाएं तो चैलेंजिंग है हम निगम प्रशाशन जिला प्रशाशन पूरी तरह मौझूद है और पूरी दाका से हम लोग काम कर रहे हैं हम बीस्पी प्रदमंदन से भी यही उम्मीद कर रहे है लेकिन अभी common discussion के बाद road map बनाया जाएगा और इसके बाद आप लेकिए बहुत सारे views आये हैं सुबे से बात करते हुए लेकिन इसको on table with documents details discussion करने के बाद हम इसको जारी करेंगे कि किस तरफ बढ़ रहे हैं विस्पी के अभी उच्छ अधिकारी यहां पहुंचे नहीं करेंगे जिम्मेदारी तो अब यह तैय होगी बाद में कि क्यों गिरी कैसे गिरी लेकिन एक बात निश्चित है कि पहले सबसे प्रात्मिक्ता तो यह है कि सबको पानी मिल सके जिन सेक्टर 4 के पूरे घरों में आज प्रभावी पानी कूर्टी जो होती हो प्रभावीत अगर टाउन्शिप में अगर ध्यान नहीं देगा यह तो एक आज भगवान का बहुत शुक्र है कि कोई घटना दुर घटना नहीं हुई है लेकिन आने वाले समय में अगर ऐसी कोई भी बात होती है तो उसके लिए बीस पी को जिम्मेदारी के लिए तैयार रहना पड़े कैसी और घटना हुई है भगवान करे आगे ना हो इसके लिए बीस पानी औंकियों के गिरने से किसी तरह की जन्हानी तो नहीं हुई लेकिन वर्तवान में कुछ इस्थानों पर पानी टंकियों के नीचे थानों सहीत अन्यकारियों का संचालन किया जाता है भविश्य में इस तरह की घटनाओं के पुनरा वृत्ती रोकने ब्यस्पी प्रबंधन को ठोस पहल किये जाने की जरूरत है Grand Asian News के लिए संजय दुबे